चलिए फ्रेंड्स आज हम ये कमरक्की लॉंजी बनाएंगे जो बहुत ही टेस्टी होती है और किस तरीके से बनती है आज आपको ये भी बताती हूं मैं चलिए फ्रेंस कमरक की लॉंजी बनाते हैं सरसो का तेल मैंने इसमें एड़ कर दिया है और ये बहुत ही टेस्टी और हैल्दी होती है ये भी हमारे लिए सर्वियों में बहुत ज्यादा आती है इस तरीके से इसको पीसों में काट लेना है आपको सबसे पहले हींग जीरा हल्दी पौडर धनिया पौडर लाल मिर्ची और उसके बाद जो मैंने एक कमरक काटी है इसको है इसमें एड़ कर दीजिए कि हम इसे खट मिक्ती बनाएंगे तो थोड़ा कमीथा बहुत टेस्टी लगती है यह ऐसे बनके अब इसको थोड़ी दे ढग बेंगे हम यह मसाले थोड़ी इसमें मिक्स हो जाएं तो चलिए फ्रैंड्स अपनी लौंजी एवाद चेक कर लेते हैं कि बिल्कुल सॉप्ट हो जाएगी यह बनते बनते और खाने में भी टेस्टी लगती है खटी है तो उसके लिए आपको पते है कि आजकल खटी चीज़े खानी जरूरी है तो यह उस तरीके से भी हमारे लिए फायदे मन्दें अभी सॉप्ट नहीं हुई है थोड़ी सॉप होने तक इसको पकाना है हमको और अगर आप नहीं चाते इसे खटी मीठी बनानी तो जिस तरीके से मेरे मसाले एड़ करें तो आप खाली उसे नमकीन भी बना सकते हैं बिना मीठा एड़ करें हमारी लॉंजी कितनी बन गई है तो फ्रेंड्स एक बार चेक कर लेते हैं इसक और देखने में जितनी अच्छी लग रही है सच्मानिय फ्रेंड्स आप इसे बनाओगे तो आपको और भी अच्छी लगेगी और बच्चे तो इसे इसलिए पसंद करेंगे कि एक तरीके से वह कहते हैं उन्हें खटा मीटा पसंद होता है जैम जैसा स्वाद जैम का स्वा इस तरीके से आपको यह पकानी है इस तरीके फ्रेंड्स हमारी लॉंजी बन के तैयार है जो बहुती टेस्टी लगती है बनने के बास और इस पर जरू ट्राइए किजिए आप इसको आपको यह प्रूब वाओ आपको